पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
राजनीति में न तो कोई अस्थायी दोस्त होता है और न ही अस्थायी दुश्मन। उपेंद्र कुशवाहा को लेकर के एक चर्चा गरमाती नजर आ रही है और यह चर्चा है कि नीतीश कुमार और उपेंद्र कुशवाहा के बीच में बातचीत हुई है और इस बातचीत के बाद एक बार फिर से उपेंद्र कुशवाहा के घर वापसी की तैयारियाँ शुरू हो गई हैं। अब इस बात में कितना दम है, क्योंकि मीडिया के कई घराने और राजनीतिक गलियारे में इस बात की चर्चा शुरू हो गई है। जैसे ही इसकी चर्चा शुरू हुई, हम लगातार, और आपको याद होगा कि संपादक नमन मिश्रा जी ने इस विषय को लेकर के चार दिन पहले ही एक खबर किया था कि इतना सब कुछ होने के बाद उपेंद्र कुशवाहा चुप क्यों हैं। क्या उपेंद्र कुशवाहा अपने भाई धर्म का निर्वहन कर रहे हैं या फिर इस विषय पर उन्हें नहीं लगता है कि उनकी प्रतिक्रिया आनी चाहिए। उनकी पार्टी की तरफ से भी इस पर कोई विशेष टिप्पणी नहीं आई और इस बीच में कई लोगों से हमने बात भी करने की कोशिश की, लेकिन कोई भी स्पष्ट तरीके से बात करने के लिए तैयार नहीं है। नीतीश कुमार को लेकर के कहा यह जा रहा है कि नीतीश कुमार काफ़ी परेशान हैं, अपनी पार्टी को एक बार फिर से मजबूती के साथ बचाने के लिए उन्हें सहारे की ज़रूरत है। और इस बात को लेकर के जिस तरह की समस्याएं सामने आ रही हैं और जिस तरह चक्रव्यूह में नीतीश कुमार फंस गए हैं कि एक तरफ भारतीय जनता पार्टी है जो उन्हें एंट्री देने के लिए तैयार नहीं है, तो दूसरी तरफ लालू प्रसाद हैं जो जातीय जनगणना के बाद नीतीश कुमार के वोट बैंक पर बिखराव होता नजर आ रहा है। इन सारी समस्याओं और सारी बातों पर मंथन के बाद जो नीतीश कुमार के इर्द गिर्द थिंक टैंक हैं, उन्हें इस बात की जानकारी है कि आखिर पार्टी को कैसे बचाया जा सकता है। इसके दो ही रास्ते हैं और दोनों ही रास्ते पूरी तरह से क्लोज नज़र आ रहे हैं, तो इसके लिए तीसरा कोई रास्ता निकालना बहुत ज़रूरी हो गया था। हमने आपको खबरों में बताया भी था कि नीतीश कुमार तीसरे मोर्चे की सोच सकते हैं, लेकिन इसी बीच में एक खबर आई कि जब नीतीश कुमार ने सदन में इस तरह की बातें की तो उसके बाद से प्रतिक्रिया सभी तरफ से आने लगी। यहाँ तक कि जो नीतीश कुमार के सहयोगी दल हैं उन्होंने भी नीतीश कुमार को संयम बरतने और शब्दों की मर्यादा को और इस तरह की बातों से दूर रहने की बात सलाह नसीहत दी थी। इसके बाद उपेंद्र कुशवाहा की तरफ से कोई बयान नहीं आया। उपेंद्र कुशवाहा से जब इस विषय पर पूछा गया तो उन्होंने कहा कि ज़रूरी नहीं है कि हर बात पर रिएक्ट किया जाए। हालांकि हमने लगातार ये कोशिश की है कि उपेंद्र कुशवाहा इस विषय पर अपनी प्रतिक्रिया दें, लेकिन अभी तक उपेंद्र कुशवाहा इस पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दिए हैं और इस बात के लगातार चर्चा में आने के बाद निश्चित रूप से उनके ऊपर भी दबाव बढ़ रहा है और हम उम्मीद करते हैं कि जल्दी ही उपेंद्र कुशवाहा इस विषय पर अपनी प्रतिक्रिया देंगे और जिस तरह की चर्चाएं छिड़ गई हैं उससे निश्चित रूप से उनके पार्टी और कार्यकर्ताओं पर असर पड़ने वाला है, क्योंकि एक बार फिर से ये कहा जा रहा है कि उपेंद्र कुशवाहा घर वापसी करेंगे, यानी जदयू में फिर से उनके आने की संभावनाएं प्रबल हो गई हैं। इसके पीछे कई कहानियां कही जा रही हैं। कहा यह जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी उपेंद्र कुशवाहा को भाव नहीं दे रही है जिस तरह से जीतन राम मांझी और चिराग पासवान को दे रही है। खैर, इन सारी बातों के साथ साथ ये कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार ने एक बार फिर से रिक्वेस्ट किया है कि आपके लिए हमने बहुत कुछ सोच के रखा था, आप जल्दबाजी में निकल गए और जिस व्यक्ति के कारण निकले हैं आज उसी से हमारी दूरी है और उसके कारण आप ही हैं। ये सारी बातें समझा बुझा करके उपेंद्र कुशवाहा को कहा जा रहा है कि मनाने की कोशिश की जा रही है और एक बार फिर से उपेंद्र कुशवाहा जदयू का हिस्सा हो सकते हैं। कहा तो यहाँ तक जा रहा है कि उपेंद्र कुशवाहा को बड़ी जिम्मेवारी दे दी जा सकती है और इसके लिए नीतीश कुमार के इर्द गिर्द जो नेता हैं वो पूरी तरह से तैयार हैं। आपको बता दें कि जो वर्तमान परिस्थितियां हैं उसमें कई तरह की चर्चाएं शुरू हो रही हैं, लेकिन उपेंद्र कुशवाहा के तरफ से इस पर चुप्पी साधना और उनके पार्टी के तरफ से भी कुछ नहीं बोला जाना बातें बहुत सारी खड़ी करता है। इतना ही नहीं, अंत अंत में जब ये खबर आप सुन रहे होंगे उसके कुछ ही समय पहले एक उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी की तरफ से बयान आया है जिसमें राष्ट्रीय लोक जनता दल ने मांझी का समर्थन करते हुए नीतीश कुमार के व्यवहार पर आपत्ति जाहिर की है। आपको बता दें कि इस प्रक्रिया को लेकर के जीतन राम मांझी का जो मौन धरना हो रहा था उस धरना का समर्थन किया गया है। पार्टी के महासचिव और राष्ट्रीय प्रवक्ता, राष्ट्रीय महासचिव और सह प्रवक्ता हैं शंभुनाथ सिन्हा ने इस पूरे मामले को लेकर के दर्जनों नेताओं के साथ धरना स्थल पर पहुंचकर इस कार्यक्रम में हिस्सा लिया और जीतन राम मांझी का समर्थन किया। इसका मायने आप समझ सकते हैं कि कहीं ना कहीं एक तरफ ये बातें उड़ाई जा रही हैं और पूरी तरह से जब उन्हें बातचीत हुई उपेंद्र कुशवाहा के करीबी से तो उन्होंने कहा कि ये पूरी तरह से भ्रामक है और इस बात में कोई भी दम नहीं है, ये बदनाम करने की और पार्टी को तोड़ने की किसी न किसी की साजिश है। अब देखना दिलचस्प होगा कि क्या कुछ निकल करके सामने आता है, लेकिन जिस तरह की जानकारी हमें मिली है कि एक दो दिन में उपेंद्र कुशवाहा इस विषय पर अपनी चुप्पी तोड़ेंगे और मीडिया के सामने एक एक बात का खुलासा करेंगे। जुड़े रहिएगा Bharat Live के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।